क्या दोस्तों आप भी जानना चाहते हो कि hotspot se dusre mobile me net कैसे चलाते हैं? क्या आपको पता नहीं है कि एक mobile se dusre mobile में इंटरनेट कैसे चलाया जाता है? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे अपने mobile का इंटरनेट दूसरे mobile पर शेयर कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं।
लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए आते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना, ताकि हम जो भी वीडियोस डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत मिल सके।
दोस्तों अभी आपको स्क्रीन पर दो mobile दिख रहे होंगे, जिसमें हमारा ये फर्स्ट वाला mobile है जिसमें हम hotspot चालू करेंगे, और ये हमारा सेकंड वाला mobile है जिसमें हम पहले mobile का इंटरनेट यूज करने वाले हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि पहले mobile se dusre mobile पर इंटरनेट कैसे शेयर किया जाता है। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, जिस mobile पर आपका इंटरनेट डाटा है और जिस mobile से आप इंटरनेट शेयर करना चाहते हैं उस mobile के hotspot को आपको चालू करना पड़ेगा। वो कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको अपने फोन की सेटिंग ओपन करनी है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने पहले mobile की फोन की सेटिंग ओपन कर दी है। फोन की सेटिंग ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अदर नेटवर्क एंड कनेक्शन का। अगर दोस्तों आपके फोन में अदर नेटवर्क एंड कनेक्शन का ऑप्शन नहीं है तो आपको नेटवर्क का ऑप्शन तो मिल ही जाएगा, ठीक है। हर फोन की अलग अलग सेटिंग होती है, उसके मुताबिक आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। अभी हम इधर अदर नेटवर्क के ऊपर क्लिक कर देंगे। अदर नेटवर्क के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो दोस्तों ऊपर से आपको दूसरा ऑप्शन मिलेगा पर्सनल hotspot का। तो आपको सिंपल से पर्सनल hotspot के ऊपर क्लिक कर देना है। पर्सनल hotspot के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। अभी दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। तो आपको सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा पर्सनल hotspot का। तो दोस्तों आपको इस वाले बटन को इनेबल करना पड़ता है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, इस वाले बटन पे क्लिक करके इसे इनेबल कर देंगे। अभी हमने इस बटन पे क्लिक करके हमारा hotspot स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। और दोस्तों उसके नीचे हमें और एक ऑप्शन मिलता है hotspot कॉन्फ़िगरेशन का, ठीक है। तो हम इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर आपको एक नेटवर्क आईडी दिया जाएगा जहां पर आपके mobile फोन का नाम होगा, ठीक है। उसके बाद नीचे आपको पासवर्ड दिया जाएगा। अगर आप अपने hotspot पे पासवर्ड लगाना चाहते हैं तो सिंपल से यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल देंगे, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने यहाँ पर हमारा पासवर्ड डाल दिया है। पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों ऊपर आपको डन कर देना है, ठीक है। हम डन कर देंगे। डन करने के बाद दोस्तों अभी आपका hotspot तो स्टार्ट हो चुका है और आपने पासवर्ड भी रख लिया है। उसके बाद दोस्तों नीचे और एक ऑप्शन आता है डाटा लिमिट पर यूज का, इस पे क्लिक कर देंगे। अगर आप 50 एमबी का डाटा शेयर करना चाहते हैं तो 50 एमबी पे क्लिक करेंगे, या फिर आप अपने हिसाब से यहाँ पर चूज कर लेंगे। अगर आप अनलिमिटेड शेयर करना चाहते हैं तो अनलिमिटेड पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। ये तो हो गई बात। उसके बाद नीचे और एक ऑप्शन आता है नंबर ऑफ कनेक्शन का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आप कितने लोगों को अपना इंटरनेट शेयर करना चाहते हैं यहाँ पर चूज कर लेंगे। अगर आप एक इंसान को अपना इंटरनेट शेयर करना चाहते हो तो एक पे टिक रहने देंगे, और दोस्तों अगर आप दो लोगों को अपना इंटरनेट शेयर करना चाहते हो तो दो लोगों को टिक कर देंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अभी हमने इस फोन में हमारा hotspot तो स्टार्ट कर दिया है। अभी हम आ जाते हैं हमारे दूसरे mobile पर और यहाँ पर हम इधर से hotspot ले लेंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अपने दूसरे mobile पर आपको यहाँ पर अपने mobile फोन की सेटिंग ओपन कर लेनी है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने हमारे दूसरे mobile की सेटिंग ओपन कर दी है। दूसरे mobile की सेटिंग ओपन करने के बाद इधर आपको एक ऑप्शन मिलेगा wifi का, ठीक है। तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। wifi के ऊपर क्लिक कर देने के बाद इधर आपको अपना wifi स्टार्ट कर देना है। अभी हमने wifi को ऑन कर दिया है। wifi ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे नेटवर्क दिखाएगा, ठीक है, किसका किसका wifi ऑन है अभी ये आपको यहाँ पर शो करेगा। अभी आप लोग यहाँ देख सकते हैं वीवो mobile का यहाँ पर wifi ऑन है, तो ये हमारा ही hotspot है, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ये पासवर्ड पूछेगा। तो अभी हमने इस mobile में जो पासवर्ड रखा है, जिसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर वन टू थ्री फोर पासवर्ड है हमारा, और उसके बाद फोर टाइम वी है, ठीक है। तो हम यहाँ पर डाल देंगे वन टू थ्री फोर और फोर टाइम वी, ठीक है। तो अभी हमने यहाँ पर हमारा पासवर्ड डाल दिया है। पासवर्ड डालने के बाद ऊपर आपको ज्वाइंट बटन दिखेगा, तो आपको सिंपल से ज्वाइंट बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। ज्वाइंट बटन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं वीवो कनेक्टेड दिखा रहा है। अभी दोस्तों इधर ऊपर आप देख सकते हैं wifi का लोगो भी हमारे पास शो कर रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप पहले mobile का इंटरनेट दूसरे mobile में यूज कर सकते हो hotspot के जरिए।